इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ जो मैंने खुद एक्सपीरियंस किया। अभी आपने देखा होगा कि जो बीजीएमआई गेम है वो बैन हो गया। इससे पहले पबजी मोबाइल था और उसको बहुत याद कर रहे हैं लोग, बोल रहे हैं कि अरे हमारी तो बहुत यादें उसके साथ जुड़ी हुई हैं, बहुत याद आती है। मैं अपने दोस्तों के साथ स्क्वाड बना के खेलता था, मेरे बहुत सारे नए नए दोस्त बने, मेरी गर्लफ्रेंड बनी गेम में, बहुत याद आती है। अब नहीं खेल पा रहे हैं। लोग बोलते हैं कि हमें वो बॉलीवुड के जो गाने हैं जो हम सुनते हैं, जो 2007 में चले थे, 2007, 2010, 2008 में जो फिल्में आई थी, जो बॉलीवुड का म्यूज़िक था, वो लास्ट वो एरा था जब अच्छे गाने बने। उसके बाद रिमिक्स आ गए सारे और वो कुछ लोग आ गए सिंगर जो हर गानों को रिमिक्स करने लगे। उसके बाद से बॉलीवुड का म्यूज़िक एकदम बर्बाद हो गया। तो जब भी हम पुराने गाने सुनते हैं 2007 के, 2008 के, 2010 के, तो हम अपनी पुरानी यादों में चले जाते हैं। हमें बहुत अच्छा लगता है पुराने गाने सुनना 2007-8 के एरा का, जब के के जी के गाने और वो सब हमें बहुत अच्छे लगते हैं। पबजी का गेम प्ले पुराना देखते हैं, बहुत मज़ा आता है। तो गाइज़ मैं यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ कि हम एक्चुअली ना जब पुरानी चीज़ों को सुनते हैं और जब हम कोई पुराने पबजी गेम को देखते हैं तो हम उस गेम को एक्चुअली मिस नहीं कर रहे होते। या कई बार हमको वो पुराने गाने तो अच्छे लग रहे होते हैं, बट हमारे अच्छा फील होने की वजह वो सिर्फ गाने ही नहीं होते, पुराना वक्त भी होता है। आपको पता है हमारा दिमाग ऐसे ही काम करता है कि हम किसी पर्टिकुलर स्मेल से किसी वक्त को याद करते हैं। जैसे आपने देखा होगा जब आप कॉलेज जाते थे, मेरे साथ ये होता है, जब मैं कॉलेज जाता था जो मैं डीओ यूज़ करता था, वो डीओ मैंने अब यूज़ करना छोड़ दिया। बहुत सालों बाद मैंने वो डीओ यूज़ किया तो मुझे सारे कॉलेज की जो मेमोरी है, स्कूल की जो मेमोरी है, वो सब याद आ गई। सो दैट मीन्स मेरा जो दिमाग है वो स्मेल के साथ उस टाइम को मतलब वो याद कर पा रहा है। ऐसे ही होता है। आपको पता है जब पबजी आया था तो नया गेम था। वो वक्त जब हम लोगों के साथ बैठकर स्क्वाड में या पबजी में जब एलन वॉकर का ऑन माय वे गाना चला के जब खेलते थे, तो जब हम दोबारा उस गेम को भी देखते तो हमें वो गेम नहीं याद आ रहा, एक्चुअली हमें वो टाइम याद आ रहा है। हो सकता है गेम भी याद आ रहा हो, बट हमें ना वो अपना पुराना वक्त याद आता है, तो हमें वो नॉस्टैल्जिया जो होता है वो लगता है, पुरानी यादें हिट करती हैं हमें। Same goes with Bollywood songs. अब बॉलीवुड के जो पुराने गाने थे वो हम सुनते हैं तो हमें वो पुराना वक्त याद आता है। जैसे जो हम स्कूल में पढ़ते थे, जब स्कूल से आते थे तो कहाँ ट्यूशन जाते थे, फिर हमारे जो दोस्त होते थे वो हमें याद आते हैं, हमारे दोस्त हमें याद आते हैं। ऐसे ही होता है जब स्कूल हम दोबारा विजिट करते हैं, जैसे आप जिस स्कूल में पढ़े हुए हो, अब आप कहीं और जॉब कर रहे हो, मे बी कहीं और गए हो, आपने पुराना स्कूल छोड़ दिया, तो जब आप वापस स्कूल में आते हो ना मिलने के लिए, जो होता है जैसे कई बार होता है ना लोग बहुत सालों बाद रीयूनियन करते हैं, वो से फिर से मिलते हैं, तो उसमें हमें वो पुरानी मेमोरीज, पुराना वक्त याद आता है। स्कूल की बेंचेस कभी किसी को याद नहीं आती, <laughs> ना ही स्कूल की इमारत, इमारतें, बिल्डिंग वगैरह कुछ याद नहीं आती, याद आता है वो वक्त। तो जो चीज़ को यूज़ करके, सुनकर, देखकर हमें पुराना वक्त याद आता है जब हमारी अच्छी मेमोरीज है तो हमें अच्छा लगता है। अब ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपकी पुरानी चीज़ें देखकर आपको अच्छा ही लगे। ऐसा भी हो सकता है कि किसी के साथ बहुत कुछ बुरा हुआ हो, कुछ बहुत बैड मेमोरीज हो तो उस चीज़ को, उस चीज़ से रिलेटेड अगर कोई चीज़ देखोगे तो वो बैड वाली जो एक्सपीरियंस है वो ट्रिगर हो जाएँगे तो आप दुखी हो जाओगे। ये चीज़ है। इसी यही साइकोलॉजी है इसके पीछे कि हमें क्यों कुछ चीज़ें देखकर पुरानी याद आती है और अच्छा लगता है। ये मेरे दिमाग में तब आया जब मैं अपने पुराने गेम प्ले देख रहा था। मैं भी पबजी खेलता था, पहले पबजी मोबाइल खेलता था तो मेरे कुछ दोस्त बने थे वहाँ पर। मेरा उनसे अभी कोई कॉन्टैक्ट नहीं है। लेकिन जब मैं वो पुराने गेम प्ले देखता हूँ तो मुझे उनकी याद आ गई। मुझे उस गेम के थ्रू उनकी याद आई। सो, आज मैंने ये चीज़ सीखी और एक्सपीरियंस की खुद तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ। यहाँ पर मैं पॉडकास्ट वगैरह जो बनाता हूँ ना, वो बहुत छोटे बनाता हूँ बिकॉज़ मुझे लगता है कि कोई भी अगर एक कोई टॉपिक है उसको फिर लंबा खींचना कोई ठीक बात नहीं है। जो बात जितना शॉर्ट में हो जाए और जितना सही उसको हम कन्वे कर पाएँ तो वही अच्छा होता है और टाइम बचता है। आपकी क्या राय है इसके बारे में? आपकी क्या स्पेशल मेमोरीज़ हैं जो आप फिर से उन्हें जीना चाहोगे या याद करना चाहोगे? पता है, एक पॉइंट ये भी है कि लोग बोलते हैं वही लोग अपना पास्ट देखकर खुश होते हैं जिनका प्रेजेंट अच्छा नहीं होता। और ये बहुत कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट है कि जो लोग अपनी पुरानी चीज़ें देखकर खुश होते हैं तो उनका जो वो इसलिए ज़्यादा खुश हो रहे होते हैं, वो पुरानी चीज़ों को इसलिए याद करना चाहते हैं क्योंकि उनका वर्तमान उतना अच्छा नहीं। आपको क्या लगता है ये स्टेटमेंट? बहुत बड़ा स्टेटमेंट है ये। आप मुझे ज़रूर ज़रूर बताना इसके बारे में, आपका क्या ख्याल है। मैं ऐसे किसी छोटे से पॉडकास्ट या एक छोटी सी अपनी एक वीडियो में मिलूंगा जहाँ पर मैं किसी और चीज़ के बारे में बात करूँगा। फ़िलहाल मैं बता दूँ कि यहाँ पर सनसेट हो गया है लगभग, सूर्य सूर्य अस्त हो गया है और मैं जा रहा हूँ बस। Okay, bye.